नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत आप सभी का Digital Marketing Guruji के एक और नए और शानदार वीडियो में। देखिए दोस्तों, अगर मैं आपको बोलूं कि ऑनलाइन पैसे कमाने का एक ऐसा शानदार और जबरदस्त तरीका भी है जिसमें दोस्तों आपको बहुत ज्यादा काम नहीं करना पड़ेगा, फिर भी आप 35 से पचास हजार रुपए पर मंथ कमा सकते हैं, और वो भी दोस्तों सोते सोते। जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, आपने सही सुना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों पता है क्या है, यहाँ पे आपको ना तो यूट्यूब पे काम करना है, ना दोस्तों आपको एफिलिएट मार्केटिंग करनी है, ना दोस्तों आपको ब्लॉगिंग करनी है, और ना दोस्तों आपको रीसेलिंग करनी है। आज के इस वीडियो में मैं आपको जो Earning idea बताने वाला हूं ना, जो तरीका बताने वाला हूं, इस तरीके का आइडिया यूट्यूब पे आपके लिए कोई लेके नहीं आया पहले से, यानी कि आप ये बिल्कुल फ्रेश आइडिया जानने वाला है जिसपे आप काम अगर कर लोगे तो इनकम होगी महीने की 35 से पचास हजार रुपए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों पता क्या होने वाली है, आज की इस वीडियो में हम जो तरीका सीखने वाले हैं इस पे दोस्तों आप बिल्कुल पार्ट टाइम वर्क कर सकते हैं। अगर आप कहीं पे ऑलरेडी जॉब करते हैं, आपका सरकारी या प्राइवेट जॉब है, तो आप उसमें भी काम कर सकते हो। आप डेली एक घंटे भी काम करोगे ना तो चल जाएगा। एंड यहाँ पे लो इन्वेस्टमेंट बिल्कुल आपका रहेगा दोस्तों, थोड़ा बहुत आपको पैसा इन्वेस्ट करना है जिसमें आपको 5 से सात हजार रुपए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। जीरो इन्वेस्टमेंट वाला बिजनेस आइडिया ये नहीं है, लेकिन इनकम आपको इसमें अच्छी खासी होती है अगले महीने के बाद। उसके बाद ऑटोमेटिक इनकम आपको रहेगी, यानी कि अगर एक बार आप सेटअप कर लोगे तो आपको ऑटोमेटिक लाइफ टाइम इनकम आती रहेगी। एंड आप क-, पैसे कमाएंगे किसके साथ, देखिए इसमें मैंने लिखा अर्न विद गूगल। देखिए जो आइडिया रहेगा ना उसमें हम काम करने वाले हैं गूगल के साथ। तो जो भी आप काम करेंगे ना वो एक लीगल कंपनी के साथ, एक बहुत बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी टेक कंपनी के साथ करेंगे, तो आपका पैसा डेफिनेटली आएगा। अगर आप मेहनत काम कर, कर लोगे, काम कर लोगे तो डेफिनेटली आपको पैसा मिलेगा, क्योंकि हम काम करने वाले हैं यहाँ पे गूगल के साथ, ठीक है। उसके बाद अगर आप दोस्तों एक स्टूडेंट है, आप एक हाउसवाइफ है, अदर आप कोई पर्सन है, तो आप सभी इस बिजनेस को करने के लिए एलिजिबल है। आपको किसी भी प्रकार का बहुत बड़ा क्वालिफिकेशन, बहुत ज्यादा स्किल्स के रिक्वायरमेंट नहीं है। जो पूरा बिजनेस आइडिया है ना, जो पूरा मेथड है ना, वो मैं आपको प्रैक्टिकल मेरे लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे समझाऊंगा। तो आप उसको देखना, सीखना, समझना और उसके बाद आप उस पर खुद भी काम कर सकते हैं और आप उससे आसानी से पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत ही शानदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड तक वीडियो को जरूर देखेगा। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपको मैं बता दूं, मेरा नाम राहुल है, मैं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हूं। पिछले 5 साल से मैं डिजिटल मार्केटिंग में काम कर रहा हूं। अगर आप मेरे साथ दोस्तों फ्री में digital marketing, affiliate marketing, drop shipping, blogging, reselling सीखना चाहते हैं तो आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और मेरे साथ कनेक्ट रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करना और हमें सपोर्ट करने की जरूर कोशिश करना। तो चलिए दोस्तों, अब ये अर्निंग मेथड क्या है, कैसे आपको स्टार्ट करना है, वो मैं प्रैक्टिकल मेरे लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे आपको समझा देता हूं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं अपनी लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे आ चुका हूं एंड अब मैं जो पूरा का पूरा अर्निंग मेथड है, यानी कि आप कैसे महीने के सोते सोते 35 से पचास हजार रुपए महीने कमा सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पे मेरे लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे बता देता हूं प्रैक्टिकल।
देखिए वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन आपको मैं बता दूं बहुत ही शानदार Earning idea है। अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको विश्वास हो जाएगा। एंड मैं आपको इसके अंदर मेरा जो अर्निंग प्रूफ है, मैं खुद भी इस पे काम कर रहा हूं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको यकीन हो जाएगा कि डेफिनेटली इस पे वर्क होता है और आप भी इसमें काम कर सकते हैं। ठीक है, आप देखिए दोस्तों करना क्या है, सबसे पहले मैं आपको अर्निंग मेथड बता देता हूं एंड उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकल बता दूंगा कि कैसे आप उसको शुरू कर सकते हैं। तो देखिए करना क्या है, यहां पे मान लो आप दोस्तों गूगल पे कभी भी जाते हो एंड दोस्तों आपको पता है हेल्थ से रिलेटेड सबको टेंशन होती है, अपनी हेल्थ की सबको टेंशन होती है कि मैं अपना शरीर का ध्यान रखूं, मैं अपनी शरीर में मेरे को क्या क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, हर किसी को होती है अपने बॉडी की टेंशन। तो इंडिया में भी कुछ लोगों को अपनी बॉडी की टेंशन होती है और वो लोग क्या करते हैं, वो लोग गूगल का इस्तेमाल करते हैं कुछ कीवर्ड्स को रिसर्च करने के लिए, अपनी बॉडी का ख्याल रखने के लिए कुछ चीज़ें सर्च करते हैं। जैसे यहाँ पे गूगल में जाते हैं और यहाँ पे मान लो कोई टाइप करता है कैलोरी कैलोरीज Calculator. अब जैसे दोस्तों यहाँ पे कैलोरीज Calculator कोई भी सर्च करता है, मैं इसका सर्च वॉल्यूम भी आपको दिखा देता हूं कि इंडिया में इसको कितने लोग सर्च करते हैं। तो अगर इंडिया की बात करूं दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैंने एक, एक एक्सटेंशन डाल रखा है जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे कीवर्ड सर्फर। कीवर्ड सर्फर दोस्तों एक ऐसा एक्सटेंशन है जिसके अंदर आप किसी भी कीवर्ड का बड़ी आसानी से सर्च वॉल्यूम पता लगा सकते हैं। तो ये वाला कीवर्ड एक्सटेंशन आप भी यूज कर लेना ताकि आपको किसी कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम यहाँ पे पता लग जाए। तो यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं इसका सर्च वॉल्यूम है 1,35,000, यानी कि इंडिया में 1,35,000 लोग इसके बारे में हर महीने सर्च करते हैं और इसका जो सीपीसी एवरेज ये है 0.45 डॉलर। अगर आप यहाँ पे साइड में देखेंगे तो देखिए इससे रिलेटेड और भी आपके पास काफी सारे कीवर्ड्स आएंगे। तो इसका मतलब है कि इंडिया में कैलोरीज के बारे में कम से कम या कैलोरीज Calculator के बारे में कम से कम हर महीने 5 लाख सर्च वॉल्यूम अप्रॉक्स आता ही आता है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपटीशन कुछ नहीं है। यहाँ पे देखिए Calculator डॉट नेट ये एक बहुत ही बड़ी वेबसाइट है। और अगर आप सोच रहे हैं कि देखिए ये वाला वीडियो मैं आपको ऐसे जबरदस्ती बता रहा हूं, मजाक कर रहा हूं आपके साथ, तो आप Calculator डॉट नेट वाली जो वेबसाइट है ना, इसको आप एक बार ओपन करके देख लेना और इसका जो वॉल्यूम है ना, यानी कि इसका जो ट्रैफिक है ना, वो भी आपके एक बार देख लेना, आपकी आंखें खुल जाएगी, मैं आपको इतना बोल सकता हूं। ये देखिए Calculator डॉट नेट पे कैलोरीज Calculator है यहाँ पे और इसका देखिए एडसेंस अप्रूवल भी मिला हुआ है। मैं इसको क्रॉस करके दिखा देता हूं, ये एडसेंस का अप्रूवल देखिए इस पे मिला हुआ है और इसमें कुछ भी नहीं है। देखिए इसमें कुछ भी नहीं है, बस यहाँ पे एक उन्होंने Calculator बना रखा है और लोग इसी को यूज करते हैं बस, और कुछ नहीं करते। ठीक है, वही सेम स्ट्रेटजीज अगर देखें नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक दो वेबसाइट और मिलेगी आपको। बाकी उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पे ब्लॉग्स वगैरह आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये ब्लॉग्स हैं, इन वेबसाइट्स पे प्रॉपर जो है कैलोरीज Calculator नहीं बना रखे, बट आप क्या कर सकते हो, आप इस कंपटीशन का फायदा उठा सकते हो। ठीक है, और इस कीवर्ड का, इस वॉल्यूम का फायदा उठा सकते हो और आप यहां पे अपना बिजनेस स्टार्ट करके उससे पैसे कमा सकते हो लाखों को लाखों के रूप में, ठीक है। तो देखिए बिजनेस आइडिया यही है कि आप कैलोरीज से रिलेटेड Calculator बना सकते हो, ईएमआई से रिलेटेड Calculator बना सकते हो, लोन से रिलेटेड कैलकुलेटर्स को बना सकते हो। मल्टीपल टाइप के ऐसे Calculator आइडियाज होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं जिनके ऊपर आप काम कर सकते हैं और उससे लाखों रुपए आप आसानी से कमा सकते हैं। आप देखिए दोस्तों, आ, कुछ लोग ऐसा माइंडेड है तो वो सोच रहे हैं कि यार इससे कुछ नहीं होता, तो मैं आपको बोलूंगा देखिए आपका मैं कुछ नहीं कर सकता, भगवान आपका भला करे, लेकिन कैलोरीज Calculator डॉट नेट की अगर आप वॉल्यूम सर्च कर लेंगे, इसका ट्रैफिक पता कर लेंगे तो आपकी आंखें खुल जाएगी। अब ये बंदा लाखों करोड़ों रुपए कमा रहा है, लेकिन आप कमेंट करने में बैठे हैं कि ये कुछ नहीं होता इससे, ठीक है। तो भगवान आपका भला करे, मैं कुछ नहीं बोल सकता। लेकिन अगर कुछ लोग जानने के लिए तैयार है कि कैसे कैलकुलेटर्स बनते हैं और कैसे आप अपना खुद का एक कैलोरी Calculator बना के उसको आप गूगल में रैंक करवा के उससे कैसे पैसे कमा सकते हो, अगर आप जानना चाहते हो ना, तो अब आप इस वीडियो को एंड तक देखना, मैं आपको सारी जानकारी दूंगा कि कैसे कैलोरीज Calculator बिजनेस बनता है और कैसे आपको खुद भी बनाना पड़ेगा। तो यहां पे देखो दोस्तों, जाना क्या करना क्या है आपको दोस्तों, यहां पे आपको टाइप करना है जैसे कैलोरीज Calculator, और यहां पे दोस्तों या तो आप थीम फॉरेस्ट टाइप कर लो या फिर दोस्तों आप कोड कैनन आप टाइप कर लो, कोड कैनन, ठीक है, कोड कैनन आप टाइप करो एंड यहां पे दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे, यहां पे देखिए कोड कैनन पे आपको कैलोरीज Calculator प्लगइन करके एक ऑप्शन मिल जाएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लिंक पे क्लिक करोगे तो यहां पे ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो जाओगे। पहले आप मेरे ब्लॉग पे रिडायरेक्ट होंगे, उसके बाद आप कैलोरीज Calculator के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। मैं इसका लिंक दे दूंगा, पहले मेरे ब्लॉग का लिंक दूंगा, उसके बाद इसका लिंक दूंगा, क्योंकि मैं स्पॉन्सर्ड नहीं कर रहा इसको, ठीक है। तो यहां पे आप जैसे क्लिक करोगे, देखिए नीचे आप स्क्रॉल डाउन करिए दोस्तों, एंड यहां पे देखिए हेल्थ प्रो करके एक आपके सामने प्लगइन आएगा। अगर इस प्लगइन की हम बात करें तो दोस्तों इसका प्राइस आएगा करीब आपको 20 डॉलर के समथिंग। एक डॉलर में 80 रुपए होते हैं, तो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं करीब 1600 रुपए के समथिंग ये वाला प्लगइन आपको परचेज करना पड़ेगा। तो यहां पे आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आप लाइव के ऊपर क्लिक कर दो। अब यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं जैसे मैंने लाइव पे क्लिक किया, यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं हेल्थ प्रो करके ये पूरी थीम खुली है हमारे सामने। और अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहां पे आपके सामने कैलोरीज Calculator आपके सामने आ रहा है इस तरीके से। अब आप इसको अगर एक बार ट्राई करके देखना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे अपनी जो डिटेल्स है वो डाल सकते हो एंड उसके बाद यहाँ पे आप अपनी कैलोरी कैलोरीज को इजीली आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको करना क्या पड़ेगा, एक आपको प्लगइन या फिर आपको एक थीम परचेज करना पड़ता है और उस थीम के अंदर आपको जो है कैलोरीज Calculator जो है आपको यूज करना पड़ता है। आप देखिए दोस्तों इसको आप सेटअप कैसे कर सकते हैं और आप कैसे इसको लाइव कर सकते हैं गूगल के ऊपर अपनी वेबसाइट बना के, वो भी मैं आपको जानकारी दे देता हूं, तो वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है।
सबसे पहले तो दोस्तों आपको करना क्या है, थीम क्या कोड कैनन से आप इस प्लगइन को एक बार परचेज कर लीजिएगा। एंड उसके बाद दोस्तों करना क्या है, एक आपको डोमेन नेम भी लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पहला स्टेप आपका रहेगा, आपको ये वाला जो प्लगइन है कोड कैनन का वो प्लगइन आपको लेना है। एंड उसके बाद दोस्तों आपको एक यहाँ पे डोमेन नेम भी परचेज करना पड़ेगा। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे कैलोरीज Calculator करके हमने यहाँ पे टाइप किया और जैसे मान लीजिए मैं इसको सर्च कर लेता हूं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने कैलोरीज Calculator को सर्च किया। अब जैसे मान लो हमने यहाँ पे कैलोरीज Calculator को सर्च किया और मैं यहाँ पे उसको सर्च करता हूं तो इसका वॉल्यूम आ रहा हमारे पास एक लाख पैंतीस हजार। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसी डोमेन नेम को हम एक बार परचेज करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए आपको करना क्या है, इस डोमेन नेम को यहां से कॉपी कर लीजिए एंड दोस्तों आपको न्यू टैब पे जाना है एंड यहां पे आपको टाइप करना है दोस्तों गॉडैडी। एंड सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, गॉडैडी के ऊपर आपको जाना पड़ेगा। तो यहां पे देखिए गॉडैडी आपके पास आ गया, तो सिंपली गॉडैडी के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों गॉडैडी के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने गॉडैडी ओपन हो जाएगा। अब आपको करना क्या है दोस्तों, ये वाला डोमेन नेम आपको यहाँ पे पेस्ट करना है और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो रिसर्च है गॉडैडी का वो स्टार्ट हो चुका है। तो अगर हमारे पास दोस्तों डोमेन नेम होगा तो हम गॉडैडी को यहाँ गॉडैडी से ये डोमेन नेम परचेज कर लेंगे। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कैलोरीज Calculator डॉट कॉम किसी ने ऑलरेडी परचेज कर लिया है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे टाइप करेंगे डॉट इन, तो डॉट इन हम यहाँ पे जो है परचेज करने की कोशिश करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए डॉट इन टाइप किया हमने और डॉट इन यहाँ पे हम लोग सर्च कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों हम इंडिया के अंदर वेबसाइट बना लेंगे, इंडिया के अंदर हम वेबसाइट चला लेंगे तो हमारा डॉट इन से भी काम चल जाएगा। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं Calculator जो है यानी कि कैलोरीज Calculator डॉट इन हमें मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, मेक it sure के ऊपर हम लोग क्लिक कर लेंगे और जैसे दोस्तों आप यहाँ मेक it sure के ऊपर क्लिक करोगे ये वाला जो डोमेन नेम है वो हमारा आ जाएगा। तो हम कंटिन्यू बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं अब आपके सामने नेक्स्ट स्टेप खुल जाएगा। इसके अंदर नो थैंक्स करना है और आपको कंटिन्यू टू कार्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू टू कार्ट के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने चेकआउट ऑप्शन आ जाएगा। उससे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपका जो गोडैडी अकाउंट है वो पहले आपको बनाना पड़ेगा। अब दोस्तों मेरा जो गोडैडी अकाउंट है वो ऑलरेडी बना हुआ है, क्योंकि मेरे पास एक नहीं कई सारे डोमेन नेम्स है, तो मैंने उसके लिए डोमेन नेम के लिए अपने गॉडैडी अकाउंट ऑलरेडी बना रखे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए तीन साल का आ गया आपके सामने, तो एक साल के लिए आपको ये डोमेन नेम परचेज करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिए एंड आपको क्या करना है, I am ready to pay के ऊपर क्लिक करना है। अब इसमें आपका इन्वेस्टमेंट जाएगा अप्रोक्स छह सौ रुपए। तो ये छह सौ रुपए मैं आपके लिए लगा रहा हूं, क्योंकि ये वीडियो बनाने के लिए मेरे को पैसा खुद भी इन्वेस्ट कर रहा है, करना पड़ रहा है, ठीक है। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैं सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ये सब कुछ कर रहा हूं, ऐसा नहीं है भैया। इन पे रियल में काम होता है, इन पे रियल में पैसा आता है, इसीलिए मैं आपके लिए पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं और सारी नॉलेज आपको दे रहा हूं और मेरा टाइम भी आपके साथ साथ में लगा रहा हूं। तो उसके लिए आपको प्लीज सपोर्ट करना पड़ेगा, वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ शेयर और इस चैनल को को सब्सक्राइब करके एक मिलियन तक पहुंचाना पड़ेगा, क्योंकि नहीं होगा तो हमें मोटिवेशन नहीं मिलता यार। हम लोग भी चार चार पाँच पाँच हज़ार व्यूज़ देख के थक चुके हैं और कितना आ, आपके लिए वीडियोस बनाएं। आप अगर फालतू वीडियोस देखोगे तो हमें भी डीमोटिवेशन होता है, सिंपल सी बात है, क्योंकि बहुत सारे लोग नेगेटिव कमेंट करते हैं कि हम लोग फालतू या फेक वीडियोस बनाते हैं, आपका टाइम वेस्ट करते हैं, तो उससे हमें बहुत बुरा फील होता है और हम और वीडियोस आपके लिए नहीं बना पाते। ये चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा आज इस वीडियो में, क्योंकि मैं ये चीज़ें देख देख के थक चुका हूँ। आ, ये एक रियल बात है जो मैं आपको बोल रहा हूँ इस वीडियो में, ठीक है। तो देखिए रियल नॉलेज मैं आपको दे रहा हूं, इसमें मैं आपके लिए पैसे भी खर्च कर रहा हूं, ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ मजाक कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे दोस्तों आपका जो बिलिंग एड्रेस है वो भी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों बिलिंग एड्रेस वगैरह डालना, अकाउंट बनाना वो बड़ी बात नहीं है, यहाँ पे आप आराम से बना सकते हो, अपने एड्रेस वगैरह डाल के गॉडैडी का अकाउंट बना लो या जीमेल से आप जो अकाउंट बना सकते हो। उसके बाद दोस्तों सेव बटन पे क्लिक करना है आपको एंड जैसे दोस्तों सेव बटन पे क्लिक करोगे आपका बिलिंग एड्रेस सेव हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको पेटीएम सेलेक्ट करना है पेमेंट मेथड में और रिव्यू ऑर्डर के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप रिव्यू ऑर्डर के ऊपर क्लिक करोगे ना, हमारे सामने दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू परचेज का ऑप्शन आ चुका है। तो हम यहाँ पे इस डोमेन नेम को परचेज कर लेंगे और इस डोमेन नेम को हमारे अकाउंट में लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर चलेंगे कि कैसे Calculator वेबसाइट बनेगी। तो यहाँ पे देखिए पेमेंट मैं कर देता हूँ और इसको परचेज कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमने हमारा पेमेंट यहाँ पे कर दिया है और ये वाला जो डोमेन नेम है वो हमारे पास आ गया। मैं क्या करता हूं दोस्तों यहाँ पे गो टू my account के ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको साइन इन के ऊपर जाना है और आपका जो अकाउंट है वो आपको लॉग इन करना है। अकाउंट ऑटोमेटिकली वैसे लॉग इन रहता है, आपको करना क्या है, आपके अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, माई प्रोडक्ट्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप माई प्रोडक्ट्स के ऊपर क्लिक करोगे ना, यहाँ पे दोस्तों जो भी आपके प्रोडक्ट हैं वो आपके सामने सारे के सारे प्रोडक्ट आ जाएंगे, ठीक है। तो उनमें से हम क्या करेंगे, हमने जो नया डोमेन नेम खरीदा यानी कि जो नया प्रोडक्ट हमने परचेज किया है गॉडैडी का, वो हम यहाँ पे दोस्तों आ, वो हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मैं नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेता हूं एंड नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कैलोरीज Calculator डॉट इन का जो प्रोडक्ट यानी कि जो डोमेन नेम है वो हमारा यहाँ पे आ रहा है। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, इस डोमेन नेम को सेटअप करूंगा और इस डोमेन नेम के ऊपर एक लाइव वेबसाइट बनाऊंगा। तो देखिए डोमेन नेम कैसे परचेज करना है वो मैं आपको मैंने आपको बता दिया। आपने I think theme forest से जो थीम है या जो प्लगइन है थीम कोड कैनन से सॉरी, वो आपने परचेज कर लिया होगा। देखिए प्लगइन तो मेरे पास ऑलरेडी मैंने परचेज भी कर रखा है, वो मैं आपको दे भी सकता हूं, लेकिन वो एक इलीगल काम हो जाएगा तो मैं आपको फ्री में दूंगा नहीं, क्योंकि ये जो मेहनत कर रहे हैं ना ये लोग बेचारे कोड बनाने में या फिर जो प्लगइन बनाने में मेहनत कर रहे हैं ना, इनकी मेहनत का भी इनको फल मिलना चाहिए। तो अगर आप पैसे कमाओगे महीने के 35 से पचास हजार रुपए, तो आपको 15-20 डॉलर देने में ज्यादा आपको देखना नहीं चाहिए। आपको अगर रियल में पैसे कमाना है, अगर कुछ लोग ऐसे सोच रहे हैं कि ये फेक वीडियो, फालतू वीडियो और मैं पैसा यहाँ पे वेस्ट नहीं करूंगा, मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, तो भैया मैं आपका कुछ नहीं कर सकता। लेकिन रियल में जो लोग सीरियस है ना, उनको ये सारी चीजें करनी पड़ेगी पैसे इन्वेस्ट करके, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो डीएनएस के ऊपर क्लिक कर दीजिए और इस डोमेन नेम के ऊपर हम एक लाइव वेबसाइट बनाएंगे। अब लाइव वेबसाइट बनाने के लिए हमें दूसरी रिक्वायरमेंट है, हमारे पास थीम होना जरूरी है, सॉरी होस्टिंग होना जरूरी है। तो होस्टिंग हम यहां से परचेज कर लेंगे, Hostinger से, Bluehost से, कहीं से भी आप परचेज कर सकते हो। तो देखिए मेरे पास ऑलरेडी कुछ होस्टिंग प्लान्स है जो मैंने परचेज कर रखे हैं। मैं क्या करूंगा दोस्तों, उन्हीं होस्टिंग प्लान्स को यहां पे लॉग इन कर लूंगा। आपको किस कंपनी से होस्टिंग प्लान परचेज करना है वो आप खुद भी डिसाइड या तो कर सकते हो खुद से, और अगर आप चाहते हो तो मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मेरी एफिलिएट लिंक्स है वो मैं आपको दे दूंगा, आप चाहें तो वहां से परचेज कर सकते हो। अगर आप करोगे तो मेरी भी हेल्प हो जाएगी थोड़ी बहुत, आप चाहो तो आप यूज कर सकते हो। तो यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं एक Hostinger का मैंने वैसे ऑलरेडी यहां पे यूज कर रखा है, तो मैं इसको तो हटा देता हूं, ठीक है। Hostinger से मैंने परचेज कर रखा है। और दोस्तों मैं क्या करता हूं, एक मेरे पास और से होस्टिंग है अलग से, वो मैं यहां पे लॉग इन कर लेता हूं विथ गूगल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों गूगल के साथ मैं जाता हूं और Hostinger के ऊपर मैंने होस्टिंग ऑलरेडी परचेज कर रखी है, उसी होस्टिंग को मैं यहाँ पे लॉग इन कर लेता हूं। और तो आप यहाँ पे क्या करोगे, देखिए मैं आपको तरीका बता देता हूं, अगर कई, कई सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे बेचारे। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूं, देखिए Hostinger पे मैं जाता हूं एंड Hostinger आपको जाना है, टाइप करना है एंड इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप फिक्र मत करिए। सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों करना क्या है, इनका प्लान आता है तो नीचे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों इनका प्लान आ रहा है मोस्ट पॉपुलर, तो सिंपली आपको इस प्लान के ऊपर क्लिक करना है। आपको प्लान के ऊपर दोस्तों जैसे क्लिक करोगे ना, यहाँ पे अगर बारह महीने के लिए खरीदोगे तो दो महीने के लिए आपको जो है फ्री ऑफर किया जाएगा इनका प्लान, ठीक है। बाकी दोस्तों आप यहाँ पे देखिए इस पे जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको फर्स्ट मंथ का लेना है, एक महीने आपको लेना है क्योंकि हम ट्रायल करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो एक महीने का छह सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे लग गया और पांच सौ सात सौ आपका डोमेन नेम का लग गया और पंद्रह सोलह सौ रुपये आपका थीम का लग गया। टोटल आपका अमाउंट जाएगा करीब तीन हजार रुपए का समथिंग इन्वेस्टमेंट जाएगा। डिजाइन करने के लिए आपको बहुत ज्यादा पैसे नहीं लगेंगे, मैं आपको बता दूंगा कैसे डिजाइन होती है। अब यहाँ पे देखिए आपका अपना अकाउंट बना सकते हो गूगल के साथ एंड सिंपली दोस्तों यहाँ पे अगर आप पेमेंट करोगे पेटीएम से तो आपकी होस्टिंग ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगी। तो 600-700 रुपए में आप जो है अपना होस्टिंग परचेज कर सकते हैं। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा और मेरा एक कोड भी दूंगा जिससे आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए मैंने अपना जो होस्टिंग अकाउंट है वो मैंने लॉगिन कर लिया है और यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारी जो तीन होस्टिंग्स है, तीन वेबसाइट्स हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे चल रही है। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे एक और वेबसाइट बनाएंगे। तो यहाँ पे हम क्रिएट वेबसाइट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आपकी होस्टिंग परचेज होती है ना, तो इस तरीके से आपको भी अपना सेटअप करना है। तो हम क्रिएट वेबसाइट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे, अदर्स के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, आप अपना बिजनेस टाइप चूज कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप क्या कर सकते हो, ब्लॉग के ऊपर क्लिक कर सकते हो एंड यहाँ पे क्रिएट न्यू वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर दो। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको वर्डप्रेस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों वर्डप्रेस के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे एडमिन का आपको ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे लैंग्वेज इंग्लिश होगी, एडमिन आईडी आप डाल सकते हो एंड जो भी आपको पासवर्ड वगैरह वगैरह क्रिएट करना है वो पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है।
इस प्रकार से आपको सारी चीजें करनी है एंड कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, इन सारे प्लगइन्स को आप यहाँ से हटा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें इनकी जरूरत नहीं है। तो यहाँ से देखिए हम इन सभी प्लगइन्स को हटाएंगे, एक प्लगइन हम यहाँ पे रखेंगे गूगल साइट किट। उसके बाद दोस्तों हम दोबारा से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पे जैसे क्लिक करेंगे, हमें थीम की जरूरत नहीं है यहाँ पे। हम यहाँ पे क्या करेंगे, आई डोंट वांट थीम के ऊपर क्लिक करेंगे। ब्रांड नेम का आपको ऑप्शन आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, गोडैडी पे जाएंगे एंड गोडैडी से जो हमारा डोमेन नेम है ना, उसका ब्रांड नेम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। तो कैलोरीज वाला जो डोमेन नेम है इसको हमने यहाँ से कॉपी किया एंड सिंपली वापस से आपको आना है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे अपना जो ब्रांड नेम है वो आप डाल दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ डालना है तो ठीक है, यहाँ पे आप देखिए डाल दीजिए इस तरीके से एंड आपको देखिए कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, एग्जैक्टिंग डोमेन नेम आपको चूज करना है क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी हमने डोमेन नेम परचेज कर रखा है। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको डोमेन नेम डालना पड़ेगा और कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, इनवैलिड डोमेन नेम, चलिए ठीक है कोई बात नहीं, हम यहाँ पे डॉट इन लगा लेते हैं एंड दोबारा से हम कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, अब आपको करना क्या है, ये डोमेन नेम यहाँ पे देखिए आपको होस्ट करना है। तो इसका जो गोडैडी का और जो Hostinger का नेम सर्वर है ना, वो आपको एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ से नेम सर्वर आप कॉपी कर लो एंड यहाँ पे आपको नेम सर्वर लेके आना है। कहाँ पे लेके आना है, गोडैडी में। डीएनएस के ऊपर आपको जाना है और देखिए यहाँ पे इसका नेम सर्वर अपडेट करना है। तो नेम सर्वर के ऊपर मैंने क्लिक किया एंड यहाँ पे चेंज नेम सर्वर के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। चेंज नेम सर्वर के ऊपर दोस्तों जैसे ही क्लिक करोगे एडिट आ गया आपके पास, यहाँ पे माई ऑन करना है एंड यहाँ पे नेम सर्वर फर्स्ट डल गया। दोबारा से आप चाहें तो जा सकते हैं, यहाँ पे देखिए वापस से आप जाइए एंड यहाँ पे आपको नेम सर्वर टू भी कॉपी करना है। तो यहाँ से देखिए मैं नेम सर्वर टू कॉपी कर लेता हूँ एंड दोबारा से दोस्तों यहाँ पे आता हूँ एंड यहाँ पे दोस्तों नेम सर्वर टू भी पेस्ट करके सेव करता रहता हूँ। जैसे दोस्तों आप सेव बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे जो आपका नेम सर्वर है वो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा एंड आपको 24 से 48 घंटे या तो हो सकता है वेट करना पड़ जाए या फिर दोस्तों अगले 15 से 20 मिनट में आपका नेम सर्वर हो सकता है अपडेट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए नेम सर्वर तो हमने इस प्रकार से सक्सेसफुली अपडेट कर दिया एंड उसके बाद दोस्तों फाइनली आपको करना क्या है, यहाँ पे आना है और कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, आपका जो डोमेन नेम है ना उसके अंदर देखिए यहाँ पे वर्डप्रेस ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे वर्डप्रेस इंस्टॉल होता है हम क्या करेंगे, हमारी वेबसाइट को लॉगिन करेंगे और बाकी जो चीजें रह गई है उसमें, यानी कि उसमें हमारा थीम इंस्टॉल करना, यानी कि प्लगइन इंस्टॉल करना और उसके बाद हम वहां पे Calculator कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको जानकारी दे देता हूं, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा और उसके बाद आपका जो वर्डप्रेस है यहाँ पे आपके डोमेन नेम में इजीली ऑटोमेटिकली जो है सेटअप हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो वर्डप्रेस हमारे डोमेन नेम में इंस्टॉल हो चुका है इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे एसएसएल इंस्टॉल फेल्ड बता रहा है, तो कोई बात नहीं, हमारा इंस्टॉल नहीं हुआ एसएसएल, कोई बात नहीं, क्योंकि हमारा डोमेन नेम अभी यहाँ पे कनेक्ट नहीं हुआ है, उसको कनेक्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा।
तो हम क्या करेंगे दोस्तों, एडिट वेबसाइट के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम देख लेंगे कि हमारा जो डोमेन नेम है वो लिंक हुआ है कि नहीं। तो ठीक है, हम यहाँ से कॉपी करते हैं एंड इसको हटाते हैं। तो अभी हमारा वेबसाइट यहाँ पे लाइव नहीं हुआ है। हम मैनेज साइट्स के ऊपर एक बार दोबारा से क्लिक करेंगे और मैनेज साइट्स के ऊपर क्लिक करने के बाद हम दोबारा से Hostinger का जो होस्टिंग पैनल है उसके ऊपर हम विजिट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, calories Calculator calories dot in जो है हमारा यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो चुका है। यहाँ पे आपको एक्सपायर इन 16 डेज दिख रहा है, इसका मतलब ये हमारी होस्टिंग है, आपको फिक्र नहीं करना है, डोमेन नेम एक्सपायर नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमारा जो Calculator डॉट इन है और हमारी जो होस्टिंग है वो एक दूसरे के साथ वैसे इजीली इस प्रकार से कनेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पे एडिट वेबसाइट का फीचर जो आपको दिख रहा है ना, अगर ये यहाँ पे इनेबल हो गया ना तो इसका मतलब है कि हमारा जो डोमेन नेम है और जो हमारी होस्टिंग है वो एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो चुके हैं और उसके बाद हम अपनी वेबसाइट को इजीली एडिट कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए आपके पास दो सिचुएशन है। पहला तो आप आधे घंटे वेट कर लो एंड उसके बाद आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप नेक्स्ट डे यानी कि दूसरे दिन ट्राई करो, क्योंकि हो सकता है 24 से 48 घंटे भी लग सकते हैं इसको अपडेट होने में। तो मैं क्या करता हूं, मैं दोस्तों आधे घंटे वेट करता हूं और उसके बाद मैं आपके लिए दोबारा से ट्राई करूंगा एडिट करने की और वेबसाइट बनाने की, और नहीं हुआ तो इस वीडियो को कल से कंटिन्यू करेंगे, लेकिन पूरा वीडियो आपको इसमें मिल जाएगा, आपको फिक्र नहीं करना। ओके तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं 15 से 20 मिनट के बाद मैंने जब अपनी वेबसाइट को रीचेक किया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एडिट वेबसाइट का ऑप्शन हमारे पास आ चुका है और हमारी वेबसाइट में दोस्तों एसएसएल भी इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, इस वेबसाइट के ऊपर अगर आप Calculator को रन करना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पे एडिट वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना रहेगा। एंड जैसे दोस्तों आप एडिट वेबसाइट के ऊपर क्लिक करेंगे, ये जो वेबसाइट है ना इसका बैकएंड अब आपके सामने खुल जाएगा। तो जैसे बैकएंड खुलेगा उसके बाद अंदर हम अपना प्लगइन वगैरह इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आपकी वेबसाइट है, यहाँ पे आ रही है कैलोरीज Calculator डॉट इन, ठीक है। अब इसमें क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे Calculator जो है इंस्टॉल करना है। उससे पहले आपको क्या करना है, अपीयरेंस में जाना है और यहाँ पे दोस्तों आप थीम्स के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, एक आपको थीम यहाँ पे इंस्टॉल करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक थीम सर्च कर लेता हूँ, ऐड न्यू पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे जो पॉपुलर थीम्स है वो मैं एक बार यहाँ पे जो है इंस्टॉल करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके पास जनरेट प्रेस आ रही है। सिंपली आपको इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे जो जनरेट प्रेस थीम है वो आपके सामने यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगी। तो जनरेट प्रेस बेस्ट ऑप्शन है, आप इसको एक्टिवेट कर लीजिए यहाँ पे। एंड उसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आपकी वेबसाइट में ये वाली थीम इंस्टॉल हो जाएगी। आप यहाँ पे एक बार अपनी वेबसाइट के ऊपर क्लिक करिए और जैसे वेबसाइट के ऊपर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे इस प्रकार से आपकी जो वेबसाइट है उसमें जनरेट प्रेस ऑटोमेटिकली आ जाएगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं जनरेट प्रेस आपके पास आ चुकी है।
अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपकी वेबसाइट के ऊपर दोबारा से जाना है बैकएंड में एंड यहाँ पे जनरल प्रेस से एडिट हो गई आपके पास, ऐड हो चुकी है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपकी वेबसाइट के अंदर आपको Calculator जो है यूज करना है, कैलोरीज Calculator. तो आपको मैंने बताया था कि कोड कैनन से आप जो थीम है वो परचेज कर लेना, जो कोड है वो आप परचेज कर लेना। अगर आपने वो कोड परचेज कर लिया तो अब आपको करना क्या है, वो कोड दोस्तों आपको दोबारा से लेके आना आपकी वेबसाइट पे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने आया वेबसाइट पे एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको जाना है प्लगइन्स में। प्लगइन्स में दोस्तों ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर क्लिक करना है और जो भी आपका कोड है वो आपके पास जिस भी फोल्डर में है वहां पे आपको जाना है। यहाँ पे अपलोड प्लगइन के ऊपर क्लिक करना है, चूज फाइल के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको करना है क्या है, जो आपका प्लगइन है वहां पे आपको जाना है। तो देखिए मैंने म्यूजिक के अंदर इसको डाल रखा है, आ, मेरे पास ये ऑलरेडी प्लगइन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मेन फाइल्स के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ, अपलोड के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ, प्लगइन्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब ये देखिए फिटनेस Calculator डॉट इन मेरे पास जो प्लगइन है वो आ गया है। मैं इसको इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर देता हूँ एंड जैसे दोस्तों इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे प्लगइन इंस्टॉल हो चुका है। एक्टिवेट बटन पे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। जैसे दोस्तों आप एक्टिवेट बटन पर क्लिक करोगे ये वाला जो प्लगइन है वो ऑटोमेटिकली हमारे देखिए वर्डप्रेस साइट में इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे अगर कुछ प्लगइन्स है जिनको आप डीएक्टिवेट या फिर डिलीट करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे हेलो डोली है, इसको भी आप यहाँ पे डिलीट कर दीजिए। Hostinger है तो आप इसको डीएक्टिवेट कर दीजिए, यहाँ पे इसका भी कोई काम नहीं है। मैं इसको भी यहाँ पे देखिए इस प्रकार से डीएक्टिवेट कर देता हूँ। जितना आप प्लगइन कम रखेंगे उतनी आपकी साइट जो है ज़्यादा ऑप्टिमाइज रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं ये वाला फिटनेस Calculator प्लगइन हमारे पास आ चुका है और इसको अगर आप देखेंगे तो देखिए ऊपर यहाँ पे ये वाला ऑप्शन हमें मिल चुका है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, हमारे Calculator को लाइव करेंगे तो हम यहाँ पे जाएंगे, एक और पेज बनाएंगे, पेज के ऊपर जाएंगे, ऐड न्यू पेज के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे, कैलोरीज Calculator करके हम यहाँ से एक नया पेज बनाएंगे, ठीक है। तो मैं कैलोरीज Calculator को मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। ऐड टाइटल के ऊपर मैं जाऊंगा एंड यहाँ पे दोस्तों मैं एक नया पेज बना रहा हूँ, ठीक है। तो इसके अंदर मैं यहाँ पे स्पेस दे दूंगा कैलोरीज Calculator, ठीक है, इस तरीके से। एंड ये देखिए, एंड उसके बाद दोस्तों पब्लिश बटन पे आपको क्लिक करना है, पब्लिक बटन पे क्लिक करना है। पेज आपका जो है यहाँ पे लाइव हो चुका है। हम दोबारा से जाएंगे दोस्तों वेबसाइट के बैकएंड में। ये देखिए इस प्रकार से आप बैकएंड में जाइएगा तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको होम होम पेज चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अपीयरेंस में जाना है आपको एंड यहाँ पे दोस्तों आपको कस्टमाइजेशन ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों जैसे आप कस्टमाइजेशन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए वेबसाइट कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आ चुका है। तो इस प्रकार से अभी हमारे पास सामने ये होम पेज है। हम क्या करेंगे, इस होम पेज को चेंज करेंगे, सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करेंगे, पेज के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे होम पेज के अंदर Calculator जो वाला पेज हमारा वो हम सेलेक्ट करेंगे। पोस्ट में हम यहाँ पे जो दोस्तों ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करेंगे एंड पब्लिश बटन पे क्लिक कर देंगे। तो अब आप यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये वाला जो पेज है ये होम पेज के अंदर हमारा कन्वर्ट हो चुका है इस तरीके से।
एंड होम पेज में कन्वर्ट होने के बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, इस पेज के अंदर आपको जो अपना जो Calculator है वो आपको लाइव करना है। तो देखिए किस प्रकार से आप Calculator को लाइव कर सकते हैं वो जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। वापस से दोस्तों आपको डब्ल्यू पी एडमिन पे जाना है और यहाँ पे जो आपका होम पेज है उसके अंदर आपको Calculator लाइव करना रहेगा, ठीक है। तो कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको जाना है दोस्तों Calculator पे, फिटनेस Calculator पे। एंड फिटनेस Calculator पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमारा कौन सा था, यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे हम लोग, तो ये वाला Calculator है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं कैलोरीज Calculator. अब यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, एक बार कैलोरीज Calculator करके आप यहाँ पे डाल दीजिए, नेम डाल दीजिए, ठीक है। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, सबमिट बटन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद दोस्तों करना क्या है, कैलोरीज Calculator पे वापस जाना है, इस प्रकार से वापस से जाना है। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको क्या मिलेगा, एक आपको शॉर्ट कोड मिलेगा, ठीक है। तो इस शॉर्ट कोड को आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। एंड कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, वापस से आना है आपको यहाँ पे, ठीक है। एंड यहाँ पे आने के बाद दोस्तों एडिट पेज के ऊपर क्लिक करना है। एडिट पेज के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, आपका जो शॉर्ट कोड है ना वो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से डलेगा। देखिए इस प्रकार से शॉर्ट कोड डला एंड वापस से अपडेट बटन पे क्लिक करेंगे। आप प्रीव्यू पे एक बार क्लिक कर दीजिए, मोबाइल पे या फिर दोस्तों लैपटॉप पीसी में कहीं पे भी आप प्रीव्यू कर सकते हैं। अब जैसे दोस्तों आप प्रीव्यू करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कैलोरीज Calculator देखिए इस प्रकार से आपके सामने आ चुका है। ये देखिए कैलोरीज Calculator, इसमें आप अपना कैलोरीज जो भी डाल डालना चाह रहे हैं वो Calculator आप यहाँ पे डाल सकते हैं और आप अपनी कैलोरीज को इस प्रकार से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने पूरा आपको बता दिया है कि किस प्रकार से आप एक कैलोरी Calculator को लाइव कर सकते हैं। अब आप इस पे आप इसको गूगल में रैंक करवाना चाह रहे हैं ना, तो आप इस पे एसईओ करना स्टार्ट कर दो, बैकलिंक्स बनाना स्टार्ट कर दो, on page SEO off page करना स्टार्ट कर दो और थोड़ा थोड़ा आप इस पे एक दो घंटे दिन में काम करोगे ना तो ये धीरे धीरे ऑटोमेटिकली गूगल में रैंक करने लग जाएगा। और गूगल में अगर एक बार ये रैंक कर गया ना और इंडिया से इस पर एक दो लाख का ट्रैफिक भी आने लग गया, तो उसके बाद आप सोते सोते लाइफ टाइम पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि इस प्रकार की वेबसाइट हमेशा चलती रहती है, आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। तो I think आज का ये वीडियो कंप्लीट आपको समझ में आ गया होगा और I think आपको अच्छा भी लगा होगा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा, कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताना। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। एंड एक और बात इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, देखिए मेरा नाम राहुल है, मैं Digital Marketing एक्सपर्ट हूं। अगर आप मेरे साथ Digital Marketing का कोर्स करना चाहते हैं, Facebook marketing, Google ads, Facebook market, drop shipping, affiliate marketing का कोर्स करना चाहते हैं, तो हमारे कोर्स ऑलरेडी हमने लाइव कर दिए हैं आपके लिए। आप चाहें तो हमारे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक्स दे रखी है, वहां से जाके आप कोर्सेज को परचेज कर सकते हो और आप घर बैठे drop shipping, Facebook marketing, Google ads, बहुत सारी चीजें आप सीख सकते हो। एंड उसके बाद आप खुद का बिजनेस वगैरह स्टार्ट करके घर बैठे पैसे भी कमा सकते हो। या अगर आपको दोस्तों ऑनलाइन लाइव Digital Marketing सीखनी है तो मेरे साथ आप कंप्लीट लाइव Digital Marketing सीख सकते हैं, जिसके अंदर मैं आपको टेन ऐसे मॉड्यूल सिखाने वाला हूं जिसको अगर आप सीख लोगे तो आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। एंड उसके बाद दोस्तों आप कई तरीके काम करके पैसे आसानी से कमा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपसे दोबारा रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज इस वीडियो को सपोर्ट करना, क्योंकि आपके सपोर्ट और आपके प्यार की बहुत जरूरत है। तीन चार हजार व्यूज से हम थक चुके हैं, तो आप सपोर्ट करेंगे, एक दो लाख व्यूज इस वीडियो पे आएंगे तो डेफिनेटली आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाऊंगा और आपको आपके लिए लेके आऊंगा ऐसा नॉलेज जो आपको यूट्यूब पे आसानी से कोई भी नहीं देगा, ठीक है। तो आपके सपोर्ट की जरूरत है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जाना ताकि सपोर्ट मिलेगा तो हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा और वीडियोस आपके लिए मैं लगातार लाता रहूंगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी आप, आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।